हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो 18 जुलाई से आप लोगों का Jharkhand Olympiad 2022 का एग्जाम होने वाला है, क्लास 7, 8 एंड 9 का। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को एक्चुअल में ये जो वीडियो है क्लास 7 के लिए है, लेकिन क्लास 8, 9 और क्लास 7 तीनों क्लास के लिए ये इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि जीके का क्वेश्चन यानी कि सामान्य ज्ञान का क्वेश्चन तो सभी क्लास के लिए सेम ही रहता है। ठीक है, आप किसी भी क्लास में हो, तीनों क्लास में से आप इस वीडियो को पूरा देखिए। और जितना भी यहाँ पर मैं क्वेश्चन टोटल 50 क्वेश्चन बताने वाला हूँ, सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सभी को आपको याद करके जाना है। बस इतना ही याद मत कीजिएगा, इसके अलावा भी और भी आपको याद करना पड़ेगा। अपना जो, अ, बुक है उससे कॉमन कॉमन क्वेश्चन याद कर लीजिएगा, लेकिन ये 50 क्वेश्चन भी आपको याद करके जाना है। तो चलिए हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में अजंता की गुफाएं हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र, याद कर लीजिएगा। फिर देखिए सेकंड क्वेश्चन, किस देश को डूबते हुए सूरज का देश कहते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा ब्रिटेन। फिर देखिए तीसरा, मधुमक्खी के डंक में कौन सा अम्ल उपस्थित होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा फार्मिक एसिड। फिर देखिए चौथा नंबर का क्वेश्चन, नमक का रासायनिक नाम है? तो इसका उत्तर हो जाएगा सोडियम क्लोराइड। फिर देखिए पांचवा, किसकी उपस्थिति के कारण पेड़ के पत्तियों का रंग हरा होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण। फिर देखिए छह नंबर का क्वेश्चन, भारतीय मौसम विज्ञान अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका उत्तर हो जाएगा नई दिल्ली। फिर देखिए सात नंबर का क्वेश्चन, भारत में नीति आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा 1 जनवरी 2005 को। फिर देखिए आठ नंबर का क्वेश्चन, कौन सा गैस पानी में सबसे कम घुलता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा नाइट्रोजन। फिर देखिए दस नंबर का, नौ नंबर का क्वेश्चन है, मेजर ध्यानचंद किस खेल के प्रसिद्ध खिलाड़ी थे? तो ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, हॉकी। हॉकी का जादूगर कहा जाता है मेजर ध्यानचंद को। फिर देखिए दस नंबर का क्वेश्चन, द्वितीय विश्व युद्ध किस वर्ष शुरू हुआ था? तो इसका उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ उनचालीस में। फिर देखिए ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है, हम्पी जो विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी, यह किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो इसका उत्तर हो जाएगा कर्नाटक। फिर देखिए बारह नंबर का क्वेश्चन, ग्रेट बैरियर रीफ जो विश्व की सबसे बड़ी मूंगा चट्टानें हैं, यह किस देश में स्थित है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। फिर देखिए तेरह नंबर का क्वेश्चन, मूल रूप से भारतीय संविधान में कुल कितने अनुच्छेद हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा तीन सौ पंचानबे अनुच्छेद। फिर देखिए चौदह नंबर का क्वेश्चन, विश्व के सात महाद्वीपों में किस महाद्वीप की जनसंख्या सबसे अधिक है? तो इसका उत्तर हो जाएगा एशिया महाद्वीप, क्योंकि एशिया में ही चीन आता है और एशिया में ही भारत भी आता है। चीन विश्व का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश है और भारत दूसरे नंबर पर है और दोनों एशिया में ही आता है, इसलिए एशिया इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर देखिए पंद्रह नंबर का क्वेश्चन, भारत में मुद्रा जारी करने का एकाधिकार किसके पास है? तो इसका उत्तर हो जाएगा भारतीय रिजर्व बैंक के पास। भारतीय रिजर्व बैंक ही नोट छाप सकता है। फिर देखिए सोलह नंबर, भारत के मौद्रिक नोटों पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर। फिर देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन, भारत के तिरंगे झंडे में मौजूद सफेद रंग किसका प्रतीक है? तो इसका उत्तर हो जाएगा शांति का प्रतीक। फिर देखिए नेक्स्ट अठारह नंबर, भारत का दिल्ली शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो इसका उत्तर हो जाएगा यमुना नदी के किनारे। फिर देखिए उन्नीस नंबर, किस प्राचीन वेद में संगीत का उल्लेख मिलता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा सामवेद। फिर देखिए बीस नंबर, हमारे मस्तिष्क का लगभग अस्सी प्रतिशत हिस्सा बना हुआ है, इसका उत्तर हो जाएगा पानी से। फिर देखिए इक्कीस नंबर का क्वेश्चन, हमारे द्वारा सांस में ली गई ऑक्सीजन का लगभग कितना प्रतिशत हमारा मस्तिष्क अवशोषित करता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा अस्सी प्रतिशत। देखिए जितना भी हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं अस्सी प्रतिशत तो मस्तिष्क ही यूज कर लेता है। अब बढ़ते हैं बाईस नंबर की ओर, गाजर किस विटामिन का एक समृद्ध स्रोत है? तो इसका उत्तर हो जाएगा विटामिन ए। गाजर में विटामिन ए पाया जाता है। फिर देखिए तेईस नंबर, आर्निथोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा पक्षियों का। फिर देखिए चौबीस नंबर, नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा साइट्रिक अम्ल। पच्चीस नंबर का क्वेश्चन देखिए, एक स्वस्थ व्यक्ति का रक्तचाप क्या होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा एक सौ बीस बटे अस्सी एम एम एच जी, ये ब्लड प्रेशर है, इसको आपको याद कर लेना है। फिर देखिए छब्बीस नंबर, भारत में बोली जाने वाली मुख्यतः कितने भाषाओं को भारतीय संविधान की अनुसूची में शामिल किया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा बाईस भाषाओं को। फिर देखिए सत्ताईस नंबर, सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका उत्तर हो जाएगा पश्चिम बंगाल। फिर देखिए अट्ठाईस नंबर, मटकी नृत्य जो रस नृत्य का एक रूप है, यह किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो इसका उत्तर हो जाएगा मध्य प्रदेश। फिर देखिए उनतीस नंबर, माता वैष्णो देवी मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका उत्तर हो जाएगा जम्मू कश्मीर में। फिर देखिए तीस नंबर, कौन सा अफ्रीकी देश चॉकलेट के लिए विश्व प्रसिद्ध है? तो इसका उत्तर हो जाएगा घाना। फिर देखिए इकतीस नंबर, किसे भारत के मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा doctor A P J Abdul Kalam. फिर देखिए बत्तीस नंबर, सोडियम कार्बोनेट को सामान्य रूप में क्या कहते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा धोवन सोडा। फिर देखिए तैंतीस नंबर, हमारे पृथ्वी की जुड़वा बहन किस ग्रह को कहते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा शुक्र ग्रह को। फिर देखिए चौंतीस नंबर, हमारे पृथ्वी में मौजूद एकमात्र स्तनधारी कौन है जो उड़ सकता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा चमगादड़। चमगादड़ एकमात्र ऐसा जंतु है जो स्तनधारी है लेकिन उड़ सकता है। फिर देखिए पैंतीस नंबर, हमारे शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा त्वचा। फिर देखिए छत्तीस नंबर, दुनिया की सबसे ऊंची इमारत का नाम क्या है? तो ये तो बहुत ही आसान है, बुर्ज खलीफा। फिर देखिए सैंतीस नंबर का क्वेश्चन, चींटियों के समुदाय को क्या कहा जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा कॉलोनी। फिर देखिए नेक्स्ट अड़तीस नंबर, हमारे पृथ्वी में मौजूद सबसे गर्म समुद्र कौन सा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा लाल सागर। फिर देखिए उनचालीस नंबर, जब बच्चे पैदा होते हैं तो उनमें अनुमानित कितनी हड्डियां होती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा तीन सौ हड्डियां। फिर देखिए चालीस नंबर, एक मधुमक्खी में कितने आंखें होती है? पांच आंखें होती है। ये तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, एक मधुमक्खी में कितनी आंखें होती है? पांच आंखें होती है, याद कर लीजिएगा। फिर देखिए फोर्टी वन नंबर, अगर हम कहें कि हमिंग बर्ड इस दुनिया में मौजूद एकमात्र पक्षी है जो पीछे की ओर उड़ता है तो यह सही है या गलत? तो इसका उत्तर हो जाएगा सही है। देखिए हमिंग बर्ड दुनिया का सबसे छोटा पक्षी भी है हमिंग बर्ड, और यह पीछे भी उड़ सकता है, क्या बात है। फिर देखिए बयालीस नंबर, ड्यूस शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? ड्यूस, तो इसका उत्तर हो जाएगा टेनिस में किया जाता है। फिर देखिए तैंतालीस नंबर, विश्व में सर्वाधिक कॉफ़ी का उत्पादन किस देश में होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ब्राजील। ब्राजील में जो जंगल है वहाँ पर कॉफ़ी उत्पादन किया जाता है। फिर देखिए चौवालीस number, social media app Facebook की स्थापना किसने की? तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा। इसका आंसर हो जाएगा मार्क जकरबर्ग। मार्क जकरबर्ग, कभी-कभी मार्क जुकरबर्ग भी इसको कहा जाता है। फिर देखिए नेक्स्ट पैंतालीस नंबर, हवाई जहाज का सफलतापूर्वक आविष्कार किसने किया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा राइट ब्रदर्स ने, ठीक है, राइट ब्रदर्स ने। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर, छियालीस नंबर, अगर हम कहें कि रात की अपेक्षा दिन में चंद्रमा का तापमान अधिक होता है तो यह कहना सही होगा या गलत? तो यह बिल्कुल सही है। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट सैंतालीस नंबर की ओर, गीजा के पिरामिड किस देश में स्थित हैं? गीजा के पिरामिड मिस्र में स्थित हैं, इसको भी आपको याद करना है। फिर देखिए नेक्स्ट अड़तालीस नंबर, वैश्विक आपातकाल घोषित करने का अधिकार किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन के पास है? तो इसका उत्तर है विश्व स्वास्थ्य संगठन।
फिर देखिए नेक्स्ट उनचास number, N H four four जो भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है, इसकी लंबाई कितनी है? तो इसका उत्तर हो जाएगा 4112 किलोमीटर। अब देखिए पचास नंबर, पचास नंबर का क्वेश्चन है, किस तत्व की कमी के कारण घेघा होता है? तो यहाँ पर आयरन लिखा हुआ है, ये गलत लिखा हुआ है, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, यहाँ पर आयोडीन होगा। ओके, आयोडीन, आयोडीन नमक में पाया जाता है, आयोडीन की कमी के कारण घेघा बीमारी होता है, तो इसको आपको याद कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर आयरन नहीं होगा, यहाँ पर घेघा होगा। आयरन की कमी से, आयरन की कमी से अरक्तता होती है, ठीक है, खून की कमी होती है, लेकिन घेघा बीमारी आयोडीन की कमी से होता है। तो यहाँ पर जो भी क्वेश्चन मैंने बताया है पचास क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सभी को आपको याद कर लेना है, चाहे आप किसी भी क्लास में हो, सेवन में हो, एट में हो या नाइन में हो, ओलंपियाड के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी को आपको रट के जाना है। और एग्जाम में आपका एमसीक्यू आएगा, इस तरीके से डायरेक्ट आंसर आपको नहीं लिखना है, एमसीक्यू रहेगा, उसमें से चुनकर आपको लिखना है। जैसे आपका फर्स्ट टर्म का एग्जाम हुआ था, इसी तरीके से ओलंपियाड का भी एग्जाम होगा। आई होप वीडियो पसंद आया होगा आपको। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। और अभी तक आप मेरे चैनल को HDS TUTORIAL को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर जरूर क्लिक कर दीजिए, ताकि इस तरीके का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। Thank you for watching video, have a good day.